हाई फ्रेंड दिस इस आमिर खार अगर आपने हमारे चैनल स्वेल आमिर खार को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल से जल सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें और लाइब करें अब आईए जानते हैं में होम मीनू में फॉंट फॉंट क्या होता है इसमें पहला टॉपिक है कि किसी भी सेलेक्टेड टेस्ट के टेस्ट को फॉंट स्टाइल को बदलने के लिए फॉंट का उपयोग करते हैं और सकेडन रॉंट फॉंट साइज इसका शॉट कट की अगर आपको अपने कीबोर्ड में यह प्रेस करेंगे तो आप किती भी फंट के साइज को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं इसके बाद भड़ाता है ग्रोब पॉइंट इसका शॉट कट की अगर इसको आप अपने कीबोर्ड प्रेस करेंगे तो आपने फंट के साइज को बढ़ा सकते हैं जैसा कि इसके नाम से पता चलता है ग्रोब फंट की साइज को बढ़ाना अब इसके बाद अगरा होता है श्रिंग फंट इसका शॉट कट की श्रिंग फंट इसका शॉट की होता है कंट्रोल प्रस बड़ा ब्रैकेट अगर अपने कीबोर्ड में आप कंट्रोल प्रस ब्रैकेट प्रेस करेंगे तो आप किसी फंट की साइज को छोटा कर सकेंगे अब पाच बाद होता है क्लियर फॉर्मेट इसका शॉट कट की इसका शॉट कट की होता है कंट्रोल प्रस इस्पेस अब कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ इस्पेस दबाएंगे तो आप किसी भी वर्ड पर की गई फॉर्मेटिंग को एक साथ हटा सकते हैं अब किसी भी टेश्क को स्ट्रेट करके कंट्रोल प्रस इस पर दबाएंगे उसपेस की सारी फॉर्मेटिंग एक साथ फट जाएगी है अब इसके बाद आता है कि गोल्ड इसका स्ट्रोट कट की अगर कीबोर में कंट्रोल प्लस भी दबाएंगे किसी भी टेस्ट को सेलेट करके तो उस पर तो वह टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा मतलब कि वह टेक्स्ट थोड़ा अपने साइज से मोटा हो जाएगा इसके बाद कि इसका शॉटकर की होता है कंट्रोल प्लस आई अगर किसी भी टेस्ट को सेलेट करके कंट्रोल प्लस आई प्रेस करेंगे तो आप किसी भी टेस्ट के इस बीजाइन को च्रेंज कर सकते हैं थोड़ा सा कहा जाएं कि थोड़ा से त्यरा हो जाएगा थोड़ा से इसके बार कि इसके बाद आता है अंडर लाइन अंडर लाइन का शोटकेट की करने के बाद करने के बाद करने के बाद के बाद करेंगे तो वह तरह से अन्डर लाइन हो जायेगा इसके बाद आता है double underline इसका shortcut की इसका shortcut की होता है control shift plus D जैसा कि आप उसके उपर यह देख रहे हैं जैसे कि home menu की नीचे double underline लगा है इसको लगाते कैसे हैं जैसे कि अपने इसके बाद उसके बाद उसे select कर लेते हैं और control shift के साथ deep base करेंगे वह वर्ड के नीचे double underline आ जाएगा अब इसके बाद अब इसके बाद आता है सबस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट का shortcut की होता है control प्लस इसका to इस प्लस का मतलब यह नहीं है कि आपको प्लस प्रेस करना है यह सिर्फ यह दो वर्ड को जोडने के लिए हैं जैसे control के साथ इस control आपको दबाना है अब सबस्क्रिप्ट करते करते हैं जैसे कि आप देखे होंगे as2o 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 के नीचे true है अगर आप टाइप करेंगे true हमेशा as2o के साथ आएगा इसको करने के लिए इस word को हम सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट करने के बाद control के साथ इस गंटू दबाए है तो यह तू नीचे आ जाएगा अब इसके बाद super script super script का shortcut की होता है control के साथ plus यहाँ पर भी वह है plus का मतलब यह नहीं कि आपको plus दो बर दबाना है प्लस सिर्फ जोडने के लिए control के साथ plus इसका example अगर आप अपने computer पे टाइप करेंगे यह के साथ two तो यह बड़ा two होगा से उसी तरह process होता है two को select कर ले उसके बाद control के साथ plus दबाएंगे तो यह अपने आप a के ऊपर चला जाएका जैसा कि a square हो जाएगा अब इसके बाद आता है change case इसका shortcut e होता है control के साथ f3 किसी विट्टर्स को select करने के बाद control के साथ f3 दबाएंगे तो उसको capital letter से small letter में और small letter से capital letter में change कर सकते है इसके बाद आता है test highlight color जैसा कि आप लोग test की पीछे देखेंगे कि कोई color दिया हुआ है रेड येलो जैसे कि फंट लिखा है इसके background में इसको highlight करने के लिए कोई color दे दिया गया जैसे yellow रेड ये color दे दिया गया ये देते कैसे है जैसे कि फंट लिख लिए आपने टाइक कर लिए इसे select करकर test highlight color पर click करेंगे वहां से अपने मन पसंद color आप चूज कर सकते है इसका कोई shortcut की नहीं होता ये उसमें command दिया रहा था उसमें click करके आप color चूज कर सकते हैं और वैसा ही अगला होता है किसी पर टेक्स का जैसे कि फंट लिखा है लिखा है फंट ब्लैक कलर से है इसका में color चेंज करना जैसे रैड येलो ब्लू ग्रीन तो इसे select करने के बाद करने के बाद एक command दिया रहेगा फंट कलर का उसमें से आप कोई भी color अपना चूज कर सकते हैं कि अब चलते हैं अपने डेश्टॉप की स्क्रीन पर जानते हैं कि अब यह सब कमार्ड वहां कैसे यूज करें चली दोस्तों जानते हैं हम अपने PC में वर्ण को वर्ण के जितने भी कमार्ड से कैसे रण कराएंगे सबसे पहले आप विंडो प्लस आर प्रेस करेंगे इसमें टाइब करिए विंवर्ड और ओके बटन को प्रेस करेंगे जैसे ही आप ओके बटन को प्रेस करेंगे आपके सामने में MSWARD की फाइल खुलके आ जाएगी और देखिए यह आपको जूम करकर दिखाते हैं देखिए यह है फंड कमांड इसमें आपको इतने कमांड दिए जाते हैं जो हम आपको बारी-बारी करके दिखाएंगे जैसे मैंने लिख लिया सुहल एड आमिर खान इसमें देखिए जिसे आपको इसकी स्टाइल बदलनी है पहला है पन स्टाइल देखिए जिसे आप पहले इसको सलेट कीजिए सेलेट करने के बाद आप जैसा ही इस पर प्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारी पन स्टाइल आ जाएगी आप जो भी आपको अच्छा लगे आप उसको चूज कर लिजे जैसे मैंने यह ले लिया देखिए इसकी फन स्टाइल बदल गई सेकेंड है पन साइज पन साइज का शॉर्ट कर दिया यह कंट्रोल शिफ्ट पी आप इसपे क्लिक कीजिए आप यहां से पन साइज बढ़ा सकते हैं कंट्रोल कर सकते हैं आपको जितना रखना यहां से फन साइज बढ़ा छोटा सहल कर सकते हैं और यह चोटे वाले से उठा कर सकते इसका यह यूज होता है और नेक्स्ट है बोल्ड बोल्ड का यूज कहां करते हैं जैसे इस टेक्स्ट को हमें थोड़ा और हाइलाइट करना है थोड़ा और मोटा करना है इस टेक्स को मोटा करना उसको सलिट कीजिए कि यह करना है कि करना है और आई यह बोल्ट पे क्लिक किजिए आप कंट्रोल भी भी कर सकते हैं जैसे बोल्ट करेंगे आपका टेक्स बोल्ट हो जाएगा थोड़ा मोटा हो जाएगा जैसे आप पर या कंट्रोल आई किजिए या इस पे क्लिक कीजिए आपका यह टेक्स वाद तिर्चा हो जाएगा लेक्स अंडरलाइन अंडरलाइन पर जशॉपर रता है कंट्रोल पासफ यू आपको किसी टेस्ट के निचे अंडरलाइन देना है तो क्क्राइड यू लेक्स्ट पर अंडरलाइन हो जाएगा और और नेक्स्ट है सुपर स्क्रिप्ट और सर्व स्क्रिप्ट इस दोनों का प्रेयोग कैसे होता है आप इसको देखके ही समझ सकते हैं आई यह करके दिखाते हैं जैसे आई मैंने लिखा एस टू ओ एस लिखेंगे तो आप गलत हो जाएगे तो जिससे एस टू आप देखेंगे लिखा हुआ और तू नीचे होता है तो सबसे पहले टू को सेलेट कीजिए सिर्फ टू को और उसके बाल यह देखिए एस टू लिखा अगर नीचे लिखना है तो यह आप नीचे पहले पर क्रिक किजिए तो यह देखिए एस टू हो गया और जैसे आपको लिखना है एसक्वाइर प्लस बी स्क्वाइर तो देखिए यह स्क्वाइर लगाने बस टू लिखा गया इसको स्क्वाइर करने के लिए आप सबसे पहले टू को सलेट कीजिए हिसके बाद यह सुपर स्क्रिप्ट पर क्लिक कर दीजिए देंदा यह एक पर स्क्वाइर लग गया इसी तरह आप up के टू को भी सेलेट कीजिए और सुपर स्क्रिप्ट को आपने कर दीजिए आप देखेंगे यह स्क्वाइर प्लस प्लस जैसे यह सेलेक्टे टेस्ट है इसको सेलेट कर लीज़े आप आप इसे एक मेंट अब नेक्स्ट है चेंज केस जैसे आपकी स्पोई भी अब नेक्स्ट है चेंज केस चेंज केस आप सूपर स्क्रिप्ट के ठीक पगल में चेंज केस होता है जैसे आपको एक वर्ड लिख लिए यूट्यूब लिख लिया मैंने और इसे सब्सक्राइट कीजिए आगें और यह चेंज केस है इसे इस पर क्लिक करके जैसे आप ने यह देखिन छोटा स्मॉल लिखा है आपको पूरा क्यापिटल जाहिए जैसे क्लिक करेंगे यह पूरा टेक्स्ट क्यापिटल हो जाएगा यह और नेक्स्ट है है जैक्स हाइलाइट कलर जैसे आपको ृइस यूट्व ले लिया यूट्व की यूसके बाद है स्ट आप पोई यजनल लिया देखियो टेक्स हाइलाइट हो गए और किसी भी टेक्स अबूस्टे को देखें ये ब्लैक लिखा है स्टार और बिंसको ये यह आप कोई भी करार ले सकते हैं यही होते हैं फंड की कुछ क्लियर फॉर्मेट जैसे मैंने इस पर कुछ एडिटिंग की है यह पूरी एडिटिंग को एक साथ हटाना है आपको सब से पहले आप इस टेक्ट को सेलेट कीजिये इसके बाद यह क्लियर फॉर्मेट लिंग के आगे अब जैसे क्लिक करेंगे यह देखिए पूरी फॉर्म फॉर्मेटिंग हट गया आपकी अगर आपने हमारे चैनल को भी तो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल के पैर लाइकट को भी प्रेस कीजिए